गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। अभी तक हम लोगों ने मैक प्रोटोकॉल में pure ALOHA and slotted ALOHA के बारे में पढ़ा। प्योर अलोहा में अगर थ्रूपुट की बात करें तो S equal to G into e to the power minus two G था, जहाँ पर जी क्या था, जी हमारा लोड था। लोड कहने का मतलब है कि number of frame transmitted per transmission time. और अगर हम लोग प्योर अलोहा की बात करें तो मैक्सिमम थ्रूपुट की जो वैल्यू थी वो, अगर हम लोग एक सिंगल फ्रेम की बात करें तो सिंगल फ्रेम के जो मैक्सिमम थ्रूपुट थी वो थी 0.18। अगर ये परसेंट में बात करें, मीन्स अगर हम लोग हंड्रेड हंड्रेड फ्रेम की बात करें तो वहाँ पर 18.4 वैल्यू इसकी आ रही थी। तो, तो कहने का मतलब है इसका जो थ्रूपुट था वो बहुत ही कम था और उसकी थ्रूपुट जो है थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ था अगर हम लोगों ने स्लॉट टाइम लिया था, जिसको स्लॉटेड अलोहा कहते हैं, वहाँ पर थ्रूपुट का जो फार्मूला था S equal to G into e to the power minus G, where the maximum throughput is 0.36 at G equal to 1। तो यहाँ पर जब जी की वैल्यू 1 हुआ करती थी तो मैक्सिमम थ्रूपुट क्या होता था, 0.36। अगर इसको हम लोग परसेंट में देखें तो थर्टी सिक्स पॉइंट एट परसेंट आता था। तो कहने का मतलब है कि अगर हमारे पास 100 फ्रेम थे तो 100 फ्रेम में से थर्टी सिक्स फ्रेम सर्वाइव करते थे और वो सेंडर से रिसीवर की तरफ पहुंचते थे। तो today in the class we will discuss about the CSMA, carrier sense multiple access protocol. तो CSMA protocol क्या है, यहाँ पर जो हमारा मीडियम होगा, जो भी हमारा चैनल होगा, स्टेशन फ्रेम ट्रांसमिट करने के पहले उस चैनल को सेंस करेगा, जिसको हम कहते हैं कैरियर सेंस। और मल्टीपल स्टेशंस रहेंगे इस पे, इसलिए मल्टीपल एक्सेस प्रोटोकॉल कहा गया है। तो देखिए, in CSMA protocol is based on the principle of carrier sense. Before a station sends data, it listens senses to the medium. तो यहाँ पर और एलोहा, एलोहा में क्या था कि कोई भी सेंसिंग प्रॉपर्टी नहीं थी, वहाँ पर मीडियम सेंस नहीं किया जाता था। CSMA में हम लोग क्या कर रहे हैं, मीडियम को सेंस कर रहे हैं। तो अगर उस टाइम पर हमारा मीडियम बिजी है तो हम लोग फ्रेम को ट्रांसमिट नहीं करेंगे। अगर बिजी नहीं है, आइडल है, मीन्स अगर कोई भी स्टेशन फ्रेम ट्रांसमिट नहीं कर रहा है तो हम लोग फ्रेम को ट्रांसमिट करते हैं, तो उस वजह से कोलिजन कम होता है। और CSMA की जो एफिशिएंसी है वो pure ALOHA and slotted ALOHA से ज़्यादा होगी।
If channel sensed idle, transmit entire frame. If channel sensed busy, the station wait with the random time. तो जैसे कि हम लोगों ने प्योर एलोहा स्लॉटेड एलोहा में देखा था, वहाँ पर जो हमारा कोलिजन था, कोलिजन के लिए हम लोग देखते हैं कि अगर एक्नॉलेजमेंट रिसीव हो रहा है तो इसका मतलब सक्सेसफुली फ्रेम डिलीवर हो गया। अगर एक्नॉलेजमेंट रिसीव नहीं हो रहा है तो it means वहाँ पर कोलिजन है और एक रैंडम अमाउंट ऑफ टाइम जिसको हम लोग कहते थे back off time, back off time के बाद हम लोग फ्रेम को रिट्रांसमिट करते थे। बट यहाँ पर भी जो हम लोग carrier sense multiple access protocol देख रहे हैं, कोलिजन तो यहाँ पर भी होगा। और वो कोलिजन क्यों होगा? क्योंकि अगर हमारा मीडियम है तो मीडियम में जो भी हमारा फ्रेम रहेगा एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक पहुँचने में कुछ टाइम लेगा और वो जो टाइम होता है उसको हम लोग बोलते हैं प्रोपोगेशन डिले, जिसकी वजह से यहाँ पर कोलिजन होता है। तो यहाँ पर जो कोलिजन का मेन कॉज है वो है propagation delay. The chance of collision still exist because of propagation delay. The frame transmitted by one station take T propagation. ये फॉर्मू ये एक नोटेशन है, time to reach other station. In the meantime, other station may sense the channel to be idle and transmit their frame. This result in collision. और यहाँ पे जो वल्नरेबल टाइम है वो हमारा क्या होता है, प्रोपगेशन टाइम के इक्वल होता है। हम लोग स्लॉटेड अलोहा में देखे थे जो वल्नरेबल टाइम था वो हमारा ट्रांसमिशन टाइम के इक्वल था, और प्योर अलोहा में वल्नरेबल जो टाइम था वो हमारा टू इंटू ट्रांसमिशन टाइम था। सी एस एम ए में जो वल्नरेबल टाइम होगा वो हमारा होगा प्रोपगेशन टाइम। तो आगे देखेंगे कि vulnerable time propagation time propagation time के इक्वल कैसे हो रहा है। देखिए अगर इस फिगर की बात करें और यहाँ पर हमने जो है चार स्टेशन लिए गए लिए हैं, station A B C D, and station A transmit a frame at time T one. और ये जो एलो एलो फिगर दिया गया है यहाँ पर ये जो लेंथ है ये लेंथ हमारी फ्रेम ट्रांसमिशन टाइम बता रहा है। मतलब कि स्टेशन ए का जो फर्स्ट बिट है वो टाइम टी वन पे स्टार्ट हुआ है और जो लास्ट बिट है वो अगर हम इसको बोले टाइम टी टू तो लास्ट बिट हमारा टी टू पर ट्रांसफ़र हुआ है लिंक में। तो फर्स्ट बिट डी की तरफ जो रिसीव हुआ वो यहाँ पर रिसीव हुआ और जो लास्ट बिट रिसीव हुआ वो यहाँ पर रिसीव हुआ। मतलब अगर फर्स्ट बिट का प्रोपगेशन टाइम देखें तो ये आया है, और अगर लास्ट बिट का प्रोपगेशन टाइम देखें तो लास्ट बिट कब रिसीव होगी, तो जो फर्स्ट बिट का प्रोपगेशन टाइम होगा प्लस जो हमारा क्या ट्रांसमिशन टाइम होगा, ठीक है, उतने में आपका लास्ट बिट भी रिसीव हो जाएगा। तो ये जो एग्जाम्पल है यहाँ पे देखिए, ये आपका एक मीडियम है, ए बी सी डी, ये मीडियम में कनेक्टेड हैं सारे। तो यहाँ पर जो भी स्टेशन है, जो चार स्टेशन है, ये स्टेशन जब कैरियर को सेंस करेंगे तो ये जिस पॉइंट से कनेक्टेड है उसी पॉइंट पर ये कैरियर को सेंस कर सकते हैं। तो अगर बी का देखा जाए तो बी के जो फ्रंट पर है वो ये पॉइंट है, सी के जो फ्रंट पर है वो ये पॉइंट है, और डी के फ्रंट पर है जो वो ये पॉइंट है। तो ये वो पॉइंट्स है जहाँ पर ये स्टेशंस मीडियम को सेंस करेंगे। तो यहाँ ए से अगर फ्रेम ट्रांसमिट किया गया तो ये जो है प्रोपगेट हो रहा है, तो इस टाइम पर अगर बी सेंस कर रहा है तो बी को मीडियम बिजी मिलेगा। फिर ये आगे प्रोपोगेट करता जाएगा और स्टेशन डी की तरफ जाएगा, तो बीच में एक प्लेस मिल रही है जहाँ पर स्टेशन सी मीडियम से कनेक्टेड है, तो उस पॉइंट पर सी अगर सेंस करता है तो उसको मीडियम बिजी मिलेगा। लेकिन सपोज कीजिए अगर ये फ्रेम अभी यहीं तक पहुंचा है तो वहाँ पर अगर सी सेंस करे तो उसको मीडियम क्या मिलेगा, आइडल मिलेगा। तो उस केस में अगर सी भी ट्रांसमिट कर दे और वो सी बी की तरफ ट्रांसमिट करे तो देखो अगर इधर से इधर ट्रांसमिट हो तो यहाँ पर आकर एक कोलिजन हो सकता है। ठीक है, तो अब vulnerable time is equal to propagation time ऐसा क्यों कहा गया? क्योंकि ए से डी तक पहुंचने में जो टाइम लगेगा वो प्रोपगेशन टाइम लगेगा और इसी बीच में कोलिजन भी हो सकता है, इसलिए कहा गया है कि vulnerable time is equal to propagation time in CSMA। अब अगर हम लोग CSMA की बात करें तो CSMA तीन टाइप के बताए गए हैं। First is one persistent CSMA, second is non persistent CSMA and third is P persistent CSMA। तो देखते हैं कि वन परसिस्टेंट CSMA में क्या है। In this method station that want to transmit data continuously senses the channel to check whether the channel is idle or busy. तो वन परसिस्टेंट में क्या होता है कि अगर सपोज कीजिए कि स्टेशन ए स्टेशन डी को फ्रेम ट्रांसमिट कर रहा है और उस टाइम पर चैनल बिजी है, तो वन परसिस्टेंट अगर अप्लाई किया जा रहा है सी एस एम में तो वहाँ पर स्टेशन ए कंटिन्यूसली मीडियम को सेंस करता रहेगा और तब तक सेंस करेगा जब तक उसको मीडियम आइडल ना मिल जाए, और जब उसको आइडल मिलेगा उसी टाइम पर डायरेक्टली ये, अ, फ्रेम को विद प्रोबेबिलिटी वन ट्रांसमिट कर देगा डी की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है, when the station detect an idle channel it immediately transmit the frame with probability 1, hence it is called one persistence CSMA. This met-, method has the highest chance of collision because two or more stations may find channel to be idle at the same time and transmit their frame. तो यहाँ पर अगर हम लोग सी एस एम ए के ये तीन टाइप की बात करें तो वन परसिस्टेंट में जो हमारा कोलिजन होता है वो सबसे मैक्सिमम होता है। क्यों मैक्सिमम होता है? तो अगर हम लोग ये बात करें ए बी सी डी, तो अगर टाइम ज़ीरो की बात करें तो टाइम ज़ीरो पर अभी देखिए कहीं पर कोई भी ट्रांसमिशन नहीं हो रहा है। तो टाइम अगर चारों एक साथ सेंस करें मीडियम को तो चारों को जो है आइडल मिलेगा और चारों जो है उसको ट्रांसमिट करने लगे हैं। तो ए भी ट्रांसमिट किया, बी ट्रांसमिट किया, सी भी ट्रांसमिट किया, डी भी ट्रांसमिट किया, तो वहाँ पे कोलिजन पॉसिबल है। तो ये वर्स्ट केस हुआ। तो इसलिए वन परसिस्टेंस में मोर कोलिजन होता है, highest chance of collision. When the collision occurs, the station wait a random amount of time and start all over again. अगर सपोज कीजिए अगर स्टेशन ए ने स्टेशन डी को फ्रेम ट्रांसमिट किया और कोलिजन मिलता है तो वहाँ पर स्टेशन ए एक random amount of time wait करेगा, उसके बाद फिर से रिट्रांसमिट करेगा। तो ये वन परसिस्टेंस हुआ। अगर नॉन परसिस्टेंट की बात करें तो if the channel is busy, station does not continuously senses the channel, it wait a random amount of time and then senses the channel again. तो अगर वन परसिस्टेंट और नॉन परसिस्टेंट दोनों में डिफरेंस देखें तो वन परसिस्टेंट में चैनल को स्टेशन कंटिन्यूसली सेंस करता रहता था, नॉन परसिस्टेंस में जो होगा वो, अ, एक रैंडम अमाउंट ऑफ टाइम तक वो सेंस करेगा। जैसे कि पहले अगर आया तो वो दो सेकंड तक सेंस किया और चैनल उसको बिजी मिला, नेक्स्ट टाइम पर वो आएगा तो टेन सेकंड तक सेंस किया और चैनल उसको अगर आइडल मिल गया तो उसको रीट्रांसमिट कर देगा, नहीं अगर आइडल मिला तो फिर उसको ट्वेंटी सेकेंड तक सेंस करेगा। तो इस तरीके से रैंडम अमाउंट ऑफ टाइम ये सेंस करेंगे। तो वहाँ पर ऐसा हो सकता है कि कई सारे जो स्टेशंस हैं वो सेम टाइम तक सेंस ना करें और वो डिफरेंट डिफरेंट टाइम पर उनको चैनल आइडल मिलेगा और वो ट्रांसमिट करेंगे, तो वहाँ पर कोलिजन की पॉसिबिलिटी थोड़ा सा कम हो जाएगी। It reduces the chance of collision because the station wait a random amount of time. It is unlikely that two or more station will wait for same amount of time and will retransmit at the same time. तो वही चीज़ है, अगर रैंडम अमाउंट ऑफ टाइम तक वेट करेंगे तो वहाँ पर ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि दो या दो दो या दो से ज़्यादा स्टेशन कुछ ऐसे हों जो सेम टाइम पर सेंस ना करें। तो अगर सेम टाइम पर उन्होंने सेंस नहीं किया, सेम टाइम पर डेटा नहीं ट्रांसमिट किया, तो कोलिजन की पॉसिबिलिटी कम हो जाएगी। थर्ड है आपका P persistent C S M A. In this method, channel has time slot such that the time slot duration is equal to or greater than the maximum propagation delay time. If the channel is busy, station wait until next slot. If the channel is idle, it transmit with probability P. देखिए CSMA with P persistent में क्या है कि यहाँ पर जो हमारा स्टेशन है वो स्टेशन चैनल को सेंस करेगा, बट उसको एक टाइम स्लॉट दिया जाएगा, उस टाइम स्लॉट पर वो उस चैनल को सेंस करेगा। अगर उस टाइम स्लॉट पर चैनल आइडल है तो वो फिर वहाँ पर एक प्रोबेबिलिटी दी जाएगी, हर एक स्टेशन को एक प्रोबेबिलिटी रहेगी। अगर वो प्रोबेबिलिटी कुछ स्पेसिफाइड प्रोबेबिलिटी से इक्वल है या उससे ज़्यादा है तब वो चैनल ट्रांसमिट करेगा, अगर प्रोबेबिलिटी कम है तो ट्रांसमिट नहीं करेगा। तो ये दो चीज़ चेक किए जाएंगे। पहला, जो स्लॉट आएंगे उस स्लॉट पर चैनल चेक किया जाएगा। नेक्स्ट, अगर उस टाइम पर चैनल आइडल है तो फिर प्रोबेबिलिटी चेक की जाएगी। अगर प्रोबेबिलिटी भी स्पेसिफाइड प्रोबेबिलिटी है, वह greater than or equal to जो हम प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम लिए रहे हैं, अगर उससे ग्रेटर है या फिर इक्वल है तो हम ट्रांसमिट करेंगे, नहीं तो नेक्स्ट स्लॉट का फिर वेट करेंगे। The advantage of P persistent, it reduces the chance of collision and improve the efficiency of network. तो अगर इन तीनों परसिस्टेंट की बात करें तो जो सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी रहती है वो पी परसिस्टेंट की रहती है।
ये जो हमारे थ्री टाइप के सी एस एम में है उसको फिगर से बताया गया है, ठीक है, सेम वही चीज़ है। यहाँ पर वन परसिस्टेंट में देखिए, यहाँ पे कंटिन्यूसली सेंस किया जा रहा है, then वो आइडल मिलता है, फिर वहाँ पर वो ट्रांसमिट कर दिया जाता है। This is a channel and a station, यहाँ पर कोई एक स्टेशन है, station senses the channel, if the channel is busy then again senses the channel, if channel is idle then station can transmit. अगर हम लोग नॉन परसिस्टेंट की बात करें तो यहाँ पे देखिए सेंस किया गया, फिर रैंडम, फिर एक टाइम तक वेट किया गया, then again sense किया गया, उसके बाद नेक्स्ट कुछ और टाइम तक वेट किया गया, फिर अगेन सेंस किया गया और हमारा जो चैनल है वो आइडल मिल गया, तो वहाँ पर चैनल में फ्रेम ट्रांसमिट कर दिया जाएगा। और इसके लिए देखिए यहाँ पर एक और फिगर दिया गया है। This is channel and station A it senses the channel. If channel is busy, then wait random amount of time, then again sense the channel. In uh, if again busy, then again wait the random amount of time, then again sense the channel. If if in this time channel is idle, then station can transmit the frame. And the last is P persistent. P persistence में देखिए continuously sense the channel and uh, uh, this is time slot. और अगर वो टाइम स्लॉट है जिसमें वो फ्रेम को ट्रांसमिट कर सकता है, then it check the probability outcome. If the probability outcome is uh, greater than some probability, then it can send the frame. If it is less, then it wait for the next slot. So देखिए ये दूसरा एक फिगर है जो एक फ्लो चार्ट में समझाया गया है। ये आपका चैनल है, इस चैनल को एक स्टेशन ये सेंस कर रहा है। अगर चैनल बिजी मिल रहा है तो फिर से सेंस किया जा रहा है, और अगर चैनल आइडल है तो अब देखा जा रहा है प्रोबेबिलिटी क्या है। मतलब कि दो चेक्स हैं, एक तो चेक किया जा रहा है कि चैनल is idle और बिजी, एंड सेकंड चेक किया जा रहा है कि उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है। तो यहाँ पे देखिए प्रोबेबिलिटी क्या है, वो ग्रेटर देन है और इक्वल टू है, then station can transmit. If probability is less then wait a slot, then second slot के लिए वेट करेगा, और जब सेकंड स्लॉट आएगा फिर फिर से वो चेक करेगा चैनल is idle और busy. If channel is idle then check the probability, and if the probability is uh, more than P, then station can transmit. Is if if again the probability is less, then use the backup process as through the collision occurred.
अगर हम लोग ये ग्राफ देखें, यहाँ पर चैनल यूटिलाइजेशन का ग्राफ है। This is throughput and this is the G. G means number of number of frame per frame transmission time, मतलब एक ट्रांसमिशन टाइम पे कितने फ्रेम चैनल में ट्रांसमिट हो रहे हैं वो क्या है आपका जी। कहने का मतलब है जी को लोड भी बोल दिया जाता है, या फिर ये भी कहा कह दिया जाता है कि number of station sending the frame at transmission transmission time T. तो अगर हम लोग देखें थ्रूपुट पर पैकेट टाइम, तो एक पैकेट के लिए अगर थ्रूपुट देखें तो यहाँ पर प्योर अलोहा का पॉइंट वन एट आता है, दो से पॉइंट टू से कम रहता है। अगर हम लोग सॉरी हाँ अगर हम लोग स्लॉटेड अलोहा की बा, बात करें तो slotted Aloha approximately point three seven आता है, और this is for one persistent CSMA जो कि पॉइंट फाइव से ज़्यादा रहता है, point five persistent CSMA and non persistent CSMA, point one persistent CSMA, point zero one persistent CSMA. तो CSMA के देखिए, CSMA का जो हमारा थ्रूपुट है वो एलोहा से काफ़ी ज़्यादा है। तो point zero one CSMA ये हमारा जो इसका थ्रूपुट है वो ऑलमोस्ट 99% तक चला जा रहा है। अब अगर बात करें कि अगर कोलिजन हो रहा है CSMA protocol में, तो फिर और जो भी CSMA protocol है ये यहाँ पर कोई भी एक्नॉलेजमेंट नहीं आता है, नो एक्नॉलेजमेंट। तो CSMA में फिर कैसे डिटेक्ट होगा कि फ्रेम हमारा करप्ट हुआ या फिर फ्रेम लॉस हुआ? तो वहाँ पर एरर डिटेक्शन होता है, एक प्रोसीजर अप्लाई किया जाता है जिससे हम लोग एरर को डिटेक्ट करते हैं। अगर एरर है तो फ्रेम रिट्रांसमिट किया जाएगा। तो हम लोग देखते हैं कि CSMA में एरर डिटेक्शन कैसे होता है। तो जो एरर डिटेक्शन टेक्निक्स है वो अगर हम लोग ये प्रोटोकॉल की बात करें तो जो ईथरनेट प्रोटोकॉल है, ईथरनेट में ये CSMA CD techniques use की जाती है, CSMA CD techniques.
तो इस टेक्निक्स में क्या होता है, the original CSMA method does not specify the procedure following a collision. तो अभी तक जो हम लोग हम लोगों ने सी एस एम ए पढ़ा है उसमें कहीं पर कोलिजन डिटेक्शन टेक्निक्स नहीं था। तो नेक्स्ट जो पढ़ रहे हैं इसमें कोलिजन डिटेक्शन टेक्निक्स यूज की गई है। ये C S M C D was developed to better handle collisions. A station monitor the medium after it send a frame. तो स्टेशन अगर सेंड कर दिया फ्रेम को तभी वो मीडियम को मॉनिटर करता रहेगा कोलिजन के लिए, to see if the transmission was successful, transmission successful हुआ या नहीं हुआ। A station that detects a collision immediately abort the transmission and send a jamming signal. तो यहाँ पर C S M A C D में क्या होता है कि जो भी स्टेशन हैं वो स्टेशन फ्रेम को ट्रांसमिट करने के बाद मीडियम को मॉनिटर करते रहेंगे और चेक करेंगे कि वहाँ पर कोई भी कोलिजन है कि नहीं है। अगर कोलिजन होता है तो वो एक जैमिंग सिग्नल सेंड करेंगे जो कि मीडियम से कनेक्टेड जितने भी स्टेशन हैं वो सारे स्टेशन के पास जाएगा और उन सारे स्टेशन को ये अवेयर करेगा कि मीडियम में कोई एक कोलिजन हुआ है, तो आप अभी लोग, तो आप सब लोग अभी ट्रांसमिशन को अबॉर्ट कर दें। अगर हम लोग वन परसिस्टेंट की बात करें जो अभी हमने देखा, for one persistent method throughput is about 50% when g equal to 1। तो जी इक्वल टू 1 की वैल्यू पर जो वन परसिस्टेंस का जो थ्रूपुट आ रहा था वो 50% आ रहा था। अगर इसको हम लोग कंपेयर करें एलोहा एंड प्योर अलोहा से, pure aloha and slotted aloha से, तो वहाँ से इसकी एफिशिएंसी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो गई। For non persistent method throughput can go up to 90%, तो काफ़ी ज़्यादा इसकी एफिशिएंसी हो गई। देखिए यहाँ पर हम समझाने की कोशिश करते हैं कि how the C S M A C D detect the collision. तो कोलिजन पॉसिबल है but how it can detect the collision. ये देखिए हमने चार स्टेशंस लिए हैं, station A B C D, और यहाँ पर एक स्टेशन एक फ्रेम ट्रांसमिट करेगा और वो किसी दूसरे स्टेशन के पास वो रिसीव होगा और in between the frame transmission कोई एक स्टेशन और फ्रेम ट्रांसमिट करेगा और कोलिजन होगा उन दोनों के बीच में। तो collision can still occurs, propagation delay means two nodes may not hear each other's transmission. तो जो प्रोपगेशन डिले होता है इसकी वजह से जो स्टेशन है वो ये चीज़ नहीं देख पाते हैं कि आ, किसी दूसरे स्टेशन ने फ्रेम ट्रांसमिट किया है या नहीं किया। तो देखिए अगर यहाँ पर ए अगर फ्रेम ट्रांसमिट कर रहा है, ठीक है, सपोज कीजिए फ्रेम इसका यहाँ तक पहुँचा, तो उस टाइम पर अगर सी मीडियम को सेंस करे तो सी को क्या वो आइडल मिलेगा, तो सी भी मीडियम में फ्रेम ट्रांसमिट कर सकता है। अगर डी मीडियम को सेंस करे तो डी को भी वो क्या मिलेगा, मीडियम आइडल मिलेगा, तो डी भी उस टाइम पर ट्रांसमिट कर सकता है। तो देखिए उसकी वजह से क्या होता है, कोलिजन हो जाता है। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं collision entire packets transmission time wasted. जब भी कोलिजन होगा तो जो हमारा पैकेट का ट्रांसमिशन टाइम है वो वेस्ट जाएगा। डिस्टेंस एंड प्रोपगेशन डिले, ये जो डिस्टेंस है और डिस्टेंस की वजह से प्रोपगेशन डिले होती है, they play role in the in determine the collision probability. तो अब ये जो प्रोपगेशन डिले है यही कोलिजन को डिटरमाइन कर, करने में और रोल करते हैं। तो देखिए अगर यहाँ पर स्टेशन बी ये फ्रेम ट्रांसमिट किया है और at time T T zero, तो ये यहाँ पर अगर हम लोग फ्रेम की बात करें तो फ्रेम का एक फर्स्ट बिट होगा, एक लास्ट बिट होगा। तो अगर फर्स्ट बिट <clears throat> B से अगर ए की तरफ भेजा जाए तो ये कुछ टाइम है, इस टाइम पर जो फर्स्ट बिट है वो यहाँ तक आ गया है, और अगर सी की तरफ सेंड किया गया तो यहाँ पर आया है। ठीक, अगर ये टाइम देखा जाए टी वन, तो टी वन पर अगर सी सेंस करे मीडियम को तो वो मीडियम उसको आइडल मिलेगा, डी सेंस करे तो डी को भी वो मीडियम आइडल मिलेगा। तो अगर सी और डी दोनों में से अगर कोई फ्रेम सेंड करना चाहे तो वो फ्रेम को सेंड कर सकता है। तो देखिए नेक्स्ट स्लाइड में हमने लिया ये डी, इन्होंने फ्रेम ट्रांसमिशन स्टार्ट कर दिया, तो डी ट्रांसमिशन स्टार्ट कर दिया जो ए की तरफ सेंड कर रहा है, बी सेंड कर रहा है डी की तरफ। तो ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट क्या है, यहाँ पर कोलिजन हुआ, बट ये मीटिंग पॉइंट है जहाँ पर कोलिजन हुआ है, अभी डिटेक्शन नहीं हुआ। डिटेक्ट कब होगा, जब यहाँ से मैसेज डी के पास जाएगा तो डी डिटेक्ट करेगा, और ये मैसेज अगर सी के पास जाता है तो सी डिटेक्ट करेगा, बट सी अभी मीडियम को यूज ही नहीं कर रहा है, यूज कौन कर रहा है, बी। तो ये कहीं आगे यहाँ पर जाकर बी को डिटेक्शन होगा कि कोलिजन हुआ है मीडियम में।
तो अब ये देखिए, ये जो फ्रेम डी है वो ये ट्रांसमिट हो रहा है और इस पॉइंट पर ये स्टेशन ए के पास पहुंचता है। अगर ये पूरा फिगर देखें तो इस फिगर में ये जो लेंथ है, ये बी ने जो फ्रेम सेंड किया है ये उसका क्या है, फ्रेम ट्रांसमिशन टाइम है। तो ये first bit time zero, time T zero पर स्टार्ट हुआ है लिंक में ट्रांसफ़र होने का, और जो लास्ट बिट है वो अगर हम लोग इस टाइम को लें तो ये टाइम अगर हम लोग ये ले लें कोई टी ज़ीरो कॉमा, तो टी ज़ीरो कॉमा पर ये लास्ट बिट ये लिंक में ट्रांसफ़र हो गया। और फर्स्ट बिट इस टाइम पर स्टेशन डी के पास रिसीव हो गया और लास्ट बिट इस टाइम पर स्टेशन डी के पास रिसीव हुआ। और अगर हम ये देखें तो ये क्या है, ये वो टाइम है जहाँ पर स्टेशन बी से स्टेशन डी की तरफ फ्रेम रिसीव हो गया। तो अगर, अगर, अगर हम लोग केवल इस पॉइंट बी से पॉइंट डी की बात करें तो इस बीच में ये क्या हो गया, हमारा प्रोपगेशन टाइम हो गया, टाइम ऑफ प्रोपगेशन, ठीक है। और ये फ्रेम जो, जो डी ने भेजा था वो यहाँ पर अगर पहुँचेगा तो इस पॉइंट पर बी को पता चलेगा कि मीडियम में कोई और भी फ्रेम ट्रांसमिट हो रहा है, और जो बी का फ्रेम है वो इस पॉइंट पर स्टेशन डी के पास रिसीव हुआ, तो अब डी को पता चलेगा कि यहाँ पर कोई कोलिजन हुआ है। तो देखिए, अगर हम लोग देखते हैं कि अगर कोलिजन हम लोग देखें तो this is the point of B where collision is detected and this is the point of D where collision is detected. अच्छा, अगर हम लोग बात करें तो जो डी है वो यहाँ पर स्टार्ट हुआ है तो सेंस भी यहाँ पर ही करेगा।
ठीक है, ये पॉइंट में यहाँ पर स्टेशन बी सेंस करेगा कोलिजन को और इस पॉइंट पर इस स्टेशन डी सेंस करेगा कोलिजन को। तो इन दोनों में से दोनों स्टेशन सेंस करेंगे और दोनों स्टेशन एक जैम सिग्नल ट्रांसमिट करेंगे, जो कि मीडियम के अंदर जितने भी स्टेशन रहेंगे उन स्टेशन को ये चीज़ बता देंगे कि अभी आप ट्रांसमिट मत करिए, ये स्टेशन क्या है, बिजी है और मीडियम बिजी है और मीडियम में कोलिजन हुआ है। तो सारे स्टेशन क्या हो जाएंगे, वो अपना ट्रांसमिशन अबॉर्ट कर देंगे और कुछ रैंडम अमाउंट ऑफ टाइम तक वेट करेंगे। A sending station must, uh, a sending station must be able to detect a collision before transmitting the last bit of frame. देखिए अब ये क्या चीज़ है, ये ये है कि सपोज कीजिए अगर हमने एक फिगर ले लिया, ये हो गया, ये हो गया, यहाँ पर स्टेशन ए है और ये स्टेशन बी। देखिए स्टेशन ए ने अगर ये फ्रेम सेंड कर दिया, ये कुछ टाइम के बाद यहाँ पर पहुँचेगा। और जब यहाँ पर है, सपोज कीजिए उस बीच में स्टेशन बी ने जो है एक फ्रेम सेंड किया, तो स्टेशन बी का जो फ्रेम लेंथ है सपोज कीजिए ये, ये कुछ टाइम के बाद यहाँ पर होगा। तो ये बीच में कहीं यहाँ पर क्या होगा, हमारा कोलिजन हो जाएगा। लेकिन देखिए उस टाइम पर स्टेशन ए और बी दोनों ने फ्रेम को ट्रांसमिट कर दिया था, अब वो आइडल कंडीशन में आ गए। तो वहाँ पर अगर कोलिजन होगा तो वो स्टेशन ए और स्टेशन बी को वो कोलिजन डिटेक्शन नहीं होगा, क्योंकि वो आइडल कंडीशन में बैठ गए हैं। लेकिन अगर हम फ्रेम की लेंथ इतना बड़ा ले लें कि ये जो है स्टेशन ए ये तब तक ट्रांसमिट करता रहे जब तक हमारा ये पूरा लिंक फिल ना हो जाए। तो आप सपोज कीजिए कि अगर ये फ्रेम यहाँ पर पहुँचा और बी ने एक यहाँ पे देखिए अगर स्टेशन ए का एक जो फ्रेम है वो यहाँ तक पहुँच गया और उसी टाइम स्टेशन बी का भी फ्रेम यहाँ पर आ गया, ठीक है, क्योंकि जब तक ये फ्रेम यहाँ तक पहुँचा उस टाइम पर स्टेशन बी ने अगर सेंस किए करे तो उसको ये मीडियम क्या मिलेगा, आइडल मिलेगा। तो स्टेशन बी ने ट्रांसमिट कर दिया फ्रेम को, लेकिन वो थोड़ा सा आगे जाकर ही वो क्या गया, कोलिजन हो गया। बट जब कोलिजन हुआ उस टाइम पर स्टेशन बी अभी ट्रांसमिशन कर ही रहा है और स्टेशन ए भी अभी ट्रांसमिशन कर रहा है, तो वो दोनों एक एक्टिव स्टेट में है। तो जब ये कोलिजन होगा तो ये कोलिजन यहाँ से इनके पास एक सिग्नल पहुँच जाएगा। वो कैसे जाएगा? वोल्टेज लेवल में कुछ फ्लक्चुएशन होंगे, एनर्जी लेवल कुछ चेंज होगी, एनर्जी लेवल बढ़ जाएगी और वो यहाँ से ए डिटेक्ट कर लेगा और बी डिटेक्ट कर लेगा। बट वो पॉसिबल तभी होगा जब ये स्टेशन उस टाइम पर फ्रेम को ट्रांसमिट करते रहे। तो इसलिए कोशिश ये किया जाता है C S M A C D में कि जो भी फ्रेम रहेगा उस फ्रेम की लेंथ, तो फ्रेम का जो ट्रांसमिशन टाइम है वो propagation, two of propagation time के इक्वल होगा। कैसे? जैसे यहाँ से फ्रेम गया यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ से फिर वो सिग्नल आया यहाँ पर। जब ये सिग्नल आ रहा है तब तक इसको ट्रांसमिट करना चाहिए। तो अगर हम लोग वर्स्ट केस में देखें तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, वो राउंड ट्रिप टाइम हो जाएगी। तो राउंड ट्रिप टाइम के इक्वल अगर हमारा फ्रेम का ट्रांसमिशन टाइम रहेगा तभी कोलिजन डिटेक्ट हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा। तो देखिए, a station, a sending station must be able to detect a collision before transmitting the last bit of a frame. Frame का लास्ट बिट तक ये डिटेक्ट कर सकता है। Therefore the frame transmission time must be at least two times the maximum propagation time on the link so that the colliding signal can propagate back to the sending station before the last bit is transmit, and time of transmission is greater than or equal to 2 of time of propagation for collision detection. तो ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसको आप लोग याद रखिएगा कि कोलिजन डिटेक्शन में क्या होगा, जो भी हमारा फ्रेम का ट्रांसमिशन टाइम रहेगा वो राउंड ट्रिप टाइम के इक्वल रहेगा या फिर उससे ज़्यादा रहेगा, तभी कोलिजन डिटेक्ट हो पाएगा।
तो देखिए वही वही सेम चीज़ यहाँ पर भी बताया गया है, लेकिन यहाँ पर station A B C D चार स्टेशन है, लेकिन यहाँ पर स्टेशन ए सेंड कर रहा है और स्टेशन सी सेंड कर रहा है। तो देखिए ट्रांसमिशन टाइम ये हुआ T one T four, station A का ये फर्स्ट बिट जा रहा है, यहाँ से स्टेशन सी का फर्स्ट बिट आया है तो यहाँ पर कोलिजन ऑकर हुआ और फिर ये ये आगे ट्रांसमिट होता रहेगा, बट वहाँ पर वोल्टेज लेवल चेंज हो जाएगा। और जब ये फ्रेम स्टेशन ए के पास रिसीव हुआ तो स्टेशन वहाँ पर फिर डिटेक्ट करेगा कि कोलिजन हुआ है और वो अपना ट्रांसमिशन अबॉर्ट कर देगा और एक जैम सिग्नल प्रोड्यूस करेगा जो सारे स्टेशन को मिलेगा कि मीडियम में कोलिजन हुआ और आप लोग अभी कोई भी ट्रांसमिशन ना कीजिए। इधर जो है सी सी कोलिजन कब डिटेक्ट करेगा, यहाँ से ये फ्रेम आगे ट्रांसमिट होता रहेगा जो ए की तरफ से आ रहा है, और जब सी के पास आएगा तो वहाँ पे सी डिटेक्ट करेगा और अबॉर्ट हो जाएगा। ये चीज़ आपकी ट्रांसमिशन टाइम लेके बताई गई है, this part of A frame, ठीक है। और ये आपका लास्ट बिट है, लास्ट बिट तक अगर ट्रांसमिशन हो रहा है तो हमारा कोलिजन डिटेक्ट हो सकता है। जैसे कि हम लोग पीछे अभी देखे हैं कि जो फ्रेम की साइज़ है वो क्या होनी चाहिए, जो हमारा फ्रेम ट्रांसमिशन टाइम वो होना चाहिए राउंड ट्रिप टाइम के इक्वल या फिर उससे ज़्यादा। तो उस वजह से जो हमारा कोलिजन है वो डिटेक्ट हो पाएगा। A detects collision and abort, C detect collision and abort. और ये कोलिजन के टाइम का एनर्जी लेवल है। Figure, this figure is give the information about energy level during transmission, idleness and collision. तो यहाँ पे देखिए फ्रेम ट्रांसमिट हो रहा है तो इस टाइम पर ये एनर्जी लेवल है हमारा सिग्नल का, और अगर कोलिजन हुआ तो वो एनर्जी लेवल देखिए यहाँ पर इम्प्रूव हो गई, जिसकी वजह से जो स्टेशन है वो आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि वहाँ पर कोलिजन हुआ है कि नहीं हुआ है। ये कोलिजन के टाइम पर है। और ये देखिए आइडल के केस में जो हमारा एनर्जी लेवल है वो है ज़ीरो, ये फ्रेम ट्रांसमिशन के टाइम पर। तो हमने देखा कि जब भी कोलिजन होता है तो कोलिजन के टाइम पर जो हमारा एनर्जी लेवल है या फिर जो वोल्टेज है वो इंक्रीज कर जाएगा और वही शो करेगा कोलिजन डिटेक्शन के लिए। उसी से हमको पता चलेगा कि कोलिजन हुआ है या नहीं हुआ।
ये प्रोसीजर है हमारा C S M A C D के अंदर फ्रेम ट्रांसमिट करने का। इसी तरीके से हम लोगों ने देखा था एलोहा में भी। Number of K is the number of attempt, T P is the maximum propagation time and T F R is the average transmission time of a frame. Uh, this is the backup time. The station has a frame to send. Start हुआ, नंबर ऑफ अटेम्प्ट अभी क्या है, ज़ीरो है। अटेम्प्ट हमारे कैसे चेंज होगी, अगर हमारा ट्रांसमिशन फेल होता है या फिर अबॉर्ट होता है तो हमारा अटेम्प्ट बढ़ता है। तो एक तो फर्स्ट अटेम्प्ट करेंगे, फिर सेकंड अटेम्प्ट करेंगे, फिर थर्ड अटेम्प्ट करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग नंबर ऑफ अटेम्प्ट ट्राई करते रहेंगे जब तक हमारा फ्रेम सक्सेसफुली रिसीव ना हो जाए रिसीवर की तरफ। तो देखिए यहाँ पे स्टार्ट किया हमने ने हम हम लोगों ने और first attempt K equal to zero, apply one of the persistent method. तो जो, जो तीन परसिस्टेंट हम लोग पढ़े हैं उसमें से कोई भी परसिस्टेंट मेथड हम लोग अप्लाई करेंगे और कोलिजन डिटेक्शन मेथड भी अप्लाई होगा eligible for transmission. Transmission done और कोलिजन डिटेक्टेड। अगर ट्रांसमिशन अभी कंप्लीट नहीं हुआ तो ट्रांसमिट एंड रिसीव, सिग्नल को ट्रांस फ्रेम को ट्रांसमिट किया जाए और कोलिजन रिसीव किया जाए, जो भी हम मॉनिटर करे करते रहेंगे अपने मीडियम को। If transmission done as and फिर हम लोग चेक करेंगे कि transmission done and collision is detected. If collision detected then हम लोग क्या करेंगे, जैम सिग्नल ट्रांसमिट करेंगे और if collision not detected then हमारा जो ट्रांसमिशन हो रहेगा वो सक्सेस हो जाएगा। अब जैमिंग सिग्नल के बाद जो हम नेक्स्ट फिर हम लोग दोबारा अटेम्प्ट करेंगे क्योंकि हमारे कोलिजन हो गया है और जो हमारा अटेम्प्ट होगा वो एक वैल्यू बढ़ जाएगी, K equal to K plus one हो जाएगी। और यहाँ पर जैसे हम लोगों ने एलोहा के लिए देखा था के मैक्स की एक वैल्यू होती है, नॉर्मली फिफ्टीन होती है, मतलब कि नंबर ऑफ़ अटेम्प्ट जो ट्राई करेंगे हम लोग वो फिफ्टीन तक ही ट्राई करेंगे। उसके बाद जो हमारा प्रोसीजर रहेगा वो अबॉर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोगों को देखा ना कि number of attempt is greater than K max, if yes then हम लोग ट्रांसमिशन क्या करेंगे, अबॉर्ट कर देंगे। If not then choose a random number R between zero to two to power K minus one and then back off time हम लोग फाइंड करेंगे। और बैक ऑफ टाइम क्या होगा, जो आर की वैल्यू होगी उस उस वैल्यू में हम लोग या तो प्रोपगेशन टाइम मल्टीप्लाई करेंगे या फिर ट्रांसमिशन टाइम मल्टीप्लाई करेंगे और ये आपका आएगा वेकअप टाइम, और यही आपका रैंडम वेटिंग टाइम भी होगा। ये random amount of time wait करने के बाद फिर से ये सारी प्रोसीजर चेक की जाएंगी। फिर अगर आपका कोलिजन होता है तो देन नंबर ऑफ़ अटेम्प्ट एक और इंक्रीज होगा, और फिर नेक्स्ट हम लोग रैंडम नंबर चूज करेंगे, फिर random amount of time wait करेंगे, और ये आपका लूप ऐसे चलता रहेगा। अब हम लोग अगर इसकी एफिशिएंसी की बात करें तो C S M A C D efficiency is this, ये फार्मूला हमारा होता है एफिशिएंसी का। और what is T, T prop maximum propagation delay between two node in LAN. तो कहने का मतलब ये है कि अगर ए बी सी डी ये आपके चार स्टेशन हैं, तो ए बी के बीच में, बीच में जो आपका प्रोपगेशन डिले है वो ये रहेगा। बट अगर दो स्टेशन हम लोग मैक्सिमम स्टेशन की बात करें तो मैक्सिमम स्टेशन हमारा हो रहा है ए और डी। तो ये जो टी प्रोप है ये क्या है, ए और डी के बीच का प्रोपगेशन टाइम, ठीक है। तो मैक्सिमम प्रोपगेशन टाइम लिया जा रहा है। And time to transmit maximum size frame, और इसमें जो मैक्सिमम साइज का फ्रेम ट्रांसमिट हो रहा है उसका ये ट्रांसमिशन टाइम, और ये आपका मैक्सिमम डिस्टेंस का प्रोपगेशन टाइम। तो एफिशिएंसी हमारी इसकी आती है one by one plus five T prop divided by T trans, और इसको हम लोग इस तरीके से भी लिख सकते हैं। आपको पता है कि time of propagation divided by time of transmission is called A, तो ये फाइव ए भी हम लोग इसको ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए कंडीशन दी गई है कि एफिशिएंसी आपकी वन कब हो सकती है। तो अब यहाँ पर देखिए अगर ये चीज़, ये वैल्यू आपकी ज़ीरो हो जाए तो क्या हो जाएगी, एफिशिएंसी आपकी वन हो जाएगी। तो इस चीज़ को ज़ीरो होने के लिए क्या होना चाहिए, प्रोपगेशन टाइम हमारा ज़ीरो हो जाए, मतलब कि स्टेशन के बीच में कोई भी डिस्टेंस हो ही ना, तो वहाँ पर हमारी एफिशिएंसी क्या होगी, वो वन हो जाएगी as T propagation goes to zero. या फिर जो हमारा ट्रांसमिशन टाइम है वो इनफाइनाइट हो जाए। तो अगर हम लोग इसकी एफिशिएंसी की बात करें तो इसकी efficiency is better than the Aloha and simple, but it also simple, cheap and decentralized. So this is all about the CSMA CD. And, uh, last is one question, and इस क्वेश्चन में दिया गया है a network using CSMA CD has a bandwidth of 10 Mbps if the maximum propagation time including the delay in the devices and ignoring the time needed to send a jamming signal is uh, <clears throat> 25.6 microsecond. What is the minimum size of frame? तो ये ये कहा है कि अगर हमारा जो मैक्सिमम प्रोपगेशन टाइम है वो क्या है ये। तो हम लोगों ने देखा है कि C S M A C D में एरर डिटेक्ट करने के लिए जो हमारा ट्रांसमिशन टाइम होता है, फ्रेम ट्रांसमिशन टाइम, वो ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होगा हमारा टू ऑफ प्रोपगेशन टाइम। ठीक है, तो सोल्यूशन में देखिए the frame transmission time is two of propagation time, so ये वैल्यू आ गई, ये हमारा फ्रेम ट्रांसमिशन टाइम हो गया। तो अगर फ्रेम ट्रांसमिशन टाइम आ गया तो नंबर ऑफ फ्रेम हम लोग फाइंड कर सकते हैं इसको यूज करके। तो this means in the worst case a station need need to transmit for a period of 51.2 microsecond to detect the collision. The minimum size of frame is, अब अगर बैंडविड्थ ये है और फ्रेम इतना ट्रांसमिशन टाइम ले रहा है तो bandwidth into time of transmission, और यहाँ से आपको मिल जाएगा आपको फ्रेम की साइज़। ठीक है, देखिए ये आई आपकी 512 bits और 64 byte. This is actually the minimum size of the frame for standard Ethernet. तो जो हमारा ईथरनेट है, ईथरनेट में C S M A C D use होता है, और अगर हम लोग उसके लिए फ्रेम के साइज़, फ्रेम साइज़ की बात करें तो ये जो फ्रेम साइज़ है ये हमारा ईथरनेट में यूज होता है। दिस।